हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं for engineering mathematics BSc. Student, अगर आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है तो मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। इसमें यहाँ पे जो प्रीवियस वीडियोस है मेरे मॉडर्न अलजेब्रा के, real answers, linear algebra, complex, ये सब यहाँ पे देख सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा। आज मैं आपके सामने बताने वाला हूं Permutations Matrix का सेकंड पार्ट। इस Permutations Matrix में मैंने काफी अच्छा वीडियो एक अपलोड कर चुका हूं जहां पर मैंने परमुटेशन से कैसे मैट्रिक्स को लिखते हैं, मैट्रिक्स से परमुटेशन को कैसे लिखते हैं, plus trace of the permutation matrix और काफी सारे कंसेप्ट्स मैंने वहां पे डिस्कस किए थे। कुछ शॉर्ट ट्रिक्स भी मैंने बताई थी, तो वो भी आप आई पे जाके देख लीजिए ताकि आप ये देखोगे तो आपको समझ में बहुत अच्छा आएगा। स्टूडेंट, मैं आज आपके सामने डिस्कस करूंगा कि determinant of permutation matrix, characteristic polynomial and eigen values of the permutation matrix, और इसकी मैं शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा कि कैसे हम इस टाइप के जो कंसेप्ट्स है इनमें डिटरमिनेंट और Characteristic Polynomial और आइगन वैल्यूज बहुत इजीली निकाल सकते हैं। तो स्टूडेंट देखिए यहाँ पे कि आ, सबसे पहले बात करेंगे हम यहाँ पे कि कोई भी अगर हमारे पास Permutations Matrix दे रखी है तो उसका डिटरमिनेंट कैसे निकालते हैं। तो उसमें डिटरमिनेंट निकालने के लिए आपको सबसे पहले जो भी Permutations Matrix है उसको आपको परमुटेशन में कन्वर्ट करना पड़ेगा, फिर उसके ट्रांसपोजिशन पता करने पड़ेंगे यार उसके ट्रांसपोजिशन कितने हो रहे हैं, और जो भी उसके ट्रांसपोजिशन होंगे, मान लीजिए हमारे पास कोई ए मैट्रिक्स दे रखी है और उसका डिटरमिनेंट निकालना है, तो यार हमारे पास इसका फार्मूला होता है minus one power number of transposition, right. यार ये हमारे पास क्या होता है, नंबर ऑफ ट्रांसपोजिशन, है ना, ठीक है। ये हमारे पास क्या होता है, इसका फार्मूला होता है। फॉर एग्जांपल मैं आपके सामने एक एग्जांपल लेता हूं, राइट। मान लीजिए अगर हमारे पास कोई मैट्रिक्स दे रखी है और ये मैट्रिक्स इस टाइप की one zero zero zero, then आपके पास दे रखा zero zero one zero, then zero one zero zero, then ये आएगा हमारे पास जीरो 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 वन। मान लीजिए कोई मैट्रिक्स दे रखी है और आपसे इसका डिटर्मिनेंट पूछ ले कि यार इसका डिटर्मिनेंट क्या होगा, राइट। तो यार बहुत इजीली इसका डिटर्मिनेंट हम निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे, सबसे पहले आपको इसको परमुटेशन में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो यार ये कौन सा नंबर का एलिमेंट है, सुनिए वन वन नंबर का एलिमेंट है, तो यार ये वन वन आएगा। इसमें ये कौन सा नंबर का एलिमेंट है, इसमें ये हमारे पास टू थ्री नंबर का एलिमेंट है, तो यहाँ पे टू थ्री आएगा। इसमें ये कौन सा नंबर का एलिमेंट है, हम जानते हैं यार ये थ्री टू नंबर का एलिमेंट है, तो ये थ्री टू आ जाएगा। इसमें ये कौन सा नंबर का एलिमेंट है, इसमें ये फोर फोर नंबर का एलिमेंट है, तो फोर फोर आ जाएगा। इसमें ये इसका क्या आ जाएगा, परमुटेशन आ जाएगा, राइट। अब इसको आप क्या लिखिए यार, इसको आप लिख सकते हो इस तरह से, यार वन वन पे जा रहा, फोर फोर पे जा रहा, तो हमारे पास ये आ जाएगा टू थ्री, राइट। तो यार यहाँ पे एक ट्रांसपोजिशन आ रहा है, तो अगर आपको इसका डिटर्मिनेंट निकालना है तो determinant of this matrix is minus one power number of transposition. तो नंबर ऑफ ट्रांसपोजिशन एक ही आ रहा है, तो यार इस मैट्रिक्स का जो डिटर्मिनेंट होगा वो हमारे पास क्या होगा, माइनस वन होगा, राइट। तो यार इस तरीके से यहाँ पे आप मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट बहुत इजीली निकाल सकते हैं। कुल मिला के आपको बताना चाहता हूँ कि जो हमारे पास Permutations Matrix होती है वो ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स होती है, एंड यहाँ पे जो हमारे पास जो उसका डिटर्मिनेंट होता है वो या तो प्लस वन होगा या फिर हमारे पास माइनस वन होगा, राइट। आगे बढ़ते हैं।
सो सुन मैं आपके सामने एक और एग्जांपल देता हूँ। मान लीजिए जैसे हमारे पास ये दे रखा है और आपको ये पूछा जा रहा है कि यार इसका डिटरमिनेंट क्या होगा, तो आप आराम से इसको निकाल सकते हो। सुन सबसे पहले आपको इसका परमुटेशन लिखना पड़ेगा। तो यार परमुटेशन कैसे लिखते हैं, देखो ये कौन सा नंबर का एलिमेंट है, सुन ये हमारे पास वन थ्री नंबर का एलिमेंट है। इसमें ये कौन सा नंबर का एलिमेंट है, सुन ये टू वन नंबर का एलिमेंट है। इसमें ये कौन सा नंबर का एलिमेंट है, ये हमारे पास थ्री टू नंबर का एलिमेंट है। तो यार ये आ जाएगा, इसको आप लिख दीजिए। सुनिए आएगा वन थ्री पे जा रहा है, थ्री टू पे जा रहा है एंड टू वन पे जा रहा है। इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं। इसमें इसका ट्रांसपोजिशन लिखेंगे तो यार नंबर ऑफ ट्रांसपोजिशन कैसे लिखते हैं, one two and one three, right है ना, ये ऐसा आता है वन टू एंड वन थ्री ऐसे लिखेंगे। तो नंबर ऑफ ट्रांसपोजिशन हमारे पास टू आ रहा, तो यार determinant of this matrix A is equal to क्या आएगा, minus one power number of transposition, तो दो ट्रांसपोजिशन आया तो ये आ जाएगा। तो यार इसका डिटरमिनेंट हमारे पास क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। तो यार इस तरह से हम इस टाइप के क्वेश्चंस को बहुत इजीली सॉल्व कर सकते हैं। मान लीजिए हमारे पास एक और मैट्रिक्स दे रखी है, बहुत बड़ी मैट्रिक्स है और इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में आ जाते हैं, खास करके आईआईटी और इस टाइप के एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चंस मिल जाए तो यार आपको कैसे उसका डिटरमिनेंट निकालना है, तो आपको बिल्कुल टाइम खराब करने की जरूरत नहीं है। शॉर्ट ट्रिक बेस्ट क्वेश्चन है, इसमें आप इसको परमुटेशन लिखिए। इसका परमुटेशन कैसे लिखते हैं यार, आप कंफ्यूज मत हो जाइए, बस आपको ये पोजीशन पता करने की यार ये कौन से नंबर का एलिमेंट है ना, बस वो लिख दो। तो यार one one, one two, one three, one four, one five और वन सिक्स, तो यार वन सिक्स मतलब वन सिक्स पे जा रहा है, राइट है ना। ये हमारे पास कौन सा एलिमेंट है स्टूडेंट, टू फाइव है, तो यार टू फाइव पे जा रहा है ना। ये कौन सा एलिमेंट है स्टूडेंट, यार ये हमारे पास फोर फोर या आई थिंक थ्री फोर है, राइट। तो यार थ्री फोर पे जा रहा है, राइट। ये हमारे पास कौन सा एलिमेंट स्टूडेंट, फोर वन है, राइट, तो ये फोर वन आ जाएगा, राइट। ये कौन सा एलिमेंट है स्टूडेंट, फाइव टू है, तो यार ये हमारे पास फाइव टू आ जाएगा। और ये कौन सा आएगा, सिक्स थ्री, तो यार ये सिक्स एंड थ्री आ जाएगा, राइट। अब इसको आप लिख दीजिए यार, क्या आएगा स्टूडेंट, यहाँ पे देखो वन सिक्स पे जा रहा है, सिक्स थ्री पे जा रहा है, थ्री फोर पे जा रहा है एंड फोर वन पे जाके ये आ जाएगा। इसमें आप देख रहे हो यार ये टू फाइव हो जाएगा, क्लियर है। देखो टू फाइव एंड फाइव टू, तो इसको हम इस तरह से लिख देंगे, राइट। अगर किसी को भी इसके बारे में कंफ्यूजन हो रहा है कि सर कैसे लिखते हैं, तो यार IT पे जाके प्रीवियस वीडियो देख लो, या लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। परमुटेशन पार्ट वन, उसमें मैंने सब समझा रखा है, राइट, कैसे हम इसको लिखते हैं, क्लियर है। अब इसका ट्रांसपोजिशन लिख दो, तो यार कैसे लिखेंगे, वन फोर है ना स्टूडेंट, क्या आएगा ये वन फोर आएगा, फिर वन थ्री आएगा, फिर वन सिक्स आएगा, राइट, और ये टू फाइव आएगा। तो आप देख रहे हो यहाँ पे नंबर ऑफ ट्रांसपोजिशन कितने आ रहे हैं हमारे पास, फोर आ रहे हैं। तो यार इसका जो डिटर्मिनेंट आएगा इस मैट्रिक्स का, determinant of A is equal to minus one power four हो जाएगा। तो यहाँ पे इसका जो आंसर आएगा वो कितना आएगा, वन आएगा। इसमें इसका जो डिटर्मिनेंट आएगा हमारे पास क्या आएगा, वन आएगा। तो यार इस तरह से इस टाइप के क्वेश्चंस को बहुत इजीली हम लोग सॉल्व कर सकते हैं, क्लियर है। आगे बढ़ेंगे। <clears throat> अब बात करते हैं स्टूडेंट Characteristic Polynomial के बारे में। यार Characteristic Polynomial कैसे लिखते हैं, तो जब भी हमारे पास कोई भी मैट्रिक्स दे रखी है उसका Characteristic Polynomial अगर हमें निकालना है तो पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे हमारे पास मैट्रिक्स दे रखी है इसका आपको परमुटेशन लिखना है एंड जो भी परमुटेशन का ऑर्डर है उसको आप एक्स की पावर में लिख दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, राइट। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए हमारे पास कोई मैट्रिक्स दे रखी है, मैं, मैं इससे पहले वाला एग्जाम्पल लेता हूँ, ज्यादा अच्छा समझ में आएगा। मान लीजिए ये कोई मैट्रिक्स और अगर आपको इसकी Characteristic Polynomial पूछ ले, ये इतनी बड़ी मैट्रिक्स दे रखी है और इसकी Characteristic Polynomial निकालना बड़ा मुश्किल गेम है यार, आप आराम से निकाल सकते हो। कैसे निकालेंगे, इधर देखिए आप, इसमें सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका मैंने वही बताया सिग्मा निकालेंगे, राइट। तो सिग्मा निकालेंगे तो क्या आएगा यार, आप देख रहे हो यहाँ पे इसमें मैंने बताया था ये हमारे पास वन सिक्स है, राइट। फिर ये आएगा हमारे पास टू फाइव है ना, ये टू फाइव नंबर का एलिमेंट है। फिर ये आएगा हमारे पास थ्री फोर, राइट। फिर ये आएगा हमारे पास फोर वन है ना, ठीक है, फोर वन आएगा। देन स्टूडेंट ये आएगा हमारे पास फाइव टू, राइट, और ये ये हमारे पास आएगा सिक्स थ्री, क्लियर है। अब इसका परमुटेशन लिख दो यार, परमुटेशन कितना आएगा, वन सिक्स पे जा रहा है, है ना, सिक्स थ्री पे जा रहा है, थ्री फोर पे जा रहा है, ये आएगा, और ये टू फाइव आएगा। आप देख रहे हो यार इसका ऑर्डर फोर है, इसका ऑर्डर टू है। तो स्टूडेंट इसकी जो Characteristic Polynomial आएगी सी ए एक्स है ना, इसको ऐसे लिख सकते हैं यहाँ पे। तो यार ये इसका ऑर्डर लिखो यहाँ पे, तो क्या आएगा स्टूडेंट एक्स, और जो भी ऑर्डर है मतलब चार है, नंबर ऑफ हमारे पास लेंथ कितनी साइकिल की फोर है, तो आएगा फोर माइनस वन, और ये हमारे पास टू आ रहा है, तो यार एक्स स्क्वायर माइनस वन। इसमें ये इसकी क्या आ जाएगी हमारे पास Characteristic Polynomial आ जाएगी, राइट, है ना। अगर आपको इसकी आइगन वैल्यू निकालने की यार इसकी आइगन वैल्यूज क्या आएगी, तो आप आराम से निकाल सकते हो। इसको जीरो पुट करेंगे हम तो यहाँ से हमारे पास क्या आएगा, इसकी आइगन वैल्यू आप निकाल सकते हो, राइट। खैर मैं बात कर रहा हूँ सबसे पहले Characteristic Polynomial के बारे में। तो यार जो भी हमारे पास ऑर्डर आ रही है उसको पावर में लिख दो, राइट, वो हमारे पास आंसर आएगा, राइट। ऑर्डर ऑफ जो भी हमारे पास साइकिल्स आ रहा है उसको लिख दीजिए, राइट। तो यार वही समझाने की कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पे। मान लीजिए अगर जैसे हमारे पास ये दे रखा है क्वेश्चन, राइट, तो मैंने आपको भी बताया था यार इस क्वेश्चन को अगर साइकिल में लिखेंगे, परमुटेशन लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे यार। देखो ये हमारे पास कौन सा नंबर का एलिमेंट है, वन थ्री है, है ना, ये हमारे पास कौन सा स्टूडेंट, ये टू वन है, और यार ये हमारे पास कौन सा स्टूडेंट हमारे पास थ्री टू नंबर का एलिमेंट, राइट। अगर आप इसको लिखोगे परमुटेशन में तो यार क्या आएगा हमारे पास वन थ्री पे जा रहा, थ्री टू पे जा रहा, ये आएगा। और मैंने आपको बताया था कि जो इसकी Characteristic Polynomial होती है हमारे पास वो क्या होती है स्टूडेंट, हम जानते हैं यार जो भी इसकी लेंथ आ रही है वो यहाँ पे लिख दीजिए माइनस वन, यार ये हमारे पास क्या आएगी इसकी Characteristic Polynomial आएगी। और हम जानते हैं यार क्यूब रूट ऑफ यूनिटी है, राइट, तो इसके इसको हम जीरो पुट करेंगे, है ना, तो जब जीरो पुट करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास जो रूट्स आते हैं वो क्या आते हैं student, one omega omega square आते हैं, या फिर हम ऐसा भी बोल सकते हैं वन और यहाँ पे हमारे पास आएगा minus one plus minus root three iota by two, right. तो हम इस तरह से भी इसके यहाँ पे रूट्स को निकाल सकते हैं, क्लियर है। तो ये हमारे पास क्या होता है, इसके रूट्स होते हैं। अब बात करेंगे सुन इस मैट्रिक्स के बारे में बात करते हैं यार इसका क्या आएगा, तो सबसे पहले हम सिग्मा निकालेंगे। तो यार सिग्मा हमारे पास क्या आएगा, देखोगे आप यार ये हमारे पास वन कौन सा नंबर का एलिमेंट है स्टूडेंट, वन थ्री है, वन थ्री आएगा। इसमें आप देख रहे हो यार ये हमारे पास टू टू है और ये हमारे पास क्या आ रहा है स्टूडेंट थ्री वन आ रहा है, ये थ्री वन आएगा। तो आप चेक करोगे तो यार हमारे पास ये वन थ्री आ जाएगा, है ना। तो आप देख रहे हो अगर हम बात करें इस मैट्रिक्स के डिटर्मिनेंट की, तो यार डिटर्मिनेंट कितना आएगा स्टूडेंट हमारे पास माइनस वन पावर ए की ट्रांसपोजिशन आ रहा तो माइनस वन तो इसका डिटर्मिनेंट आएगा। अगर बात करते हैं इसकी Characteristic Polynomial की, तो यार इसकी जो Characteristic Polynomial आएगी वो कितनी है स्टूडेंट, इसका हमारे पास क्या रहा टू ऑर्डर आ रहा, तो यार एक्स स्क्वायर माइनस वन ये इसकी क्या आ जाएगी Characteristic Polynomial आ जाएगी हमारे पास, है ना, क्योंकि एक ही आ रहा। पर आपको एक चीज़ ध्यान देने की जरूरत है कि हमारे पास एक एलिमेंट और ये भी आ रहा है, तो यार ये भी लेना पड़ेगा आपको यहाँ पे। तो एक एलिमेंट हमारे पास एक ऑर्डर का आ रहा है, राइट, है ना, जो भी हमारे पास सेल्फ इमेज है तो इसको भी लिखना पड़ेगा यहाँ पे, राइट, ये ध्यान देने की जरूरत है ना, क्योंकि हमारे पास Characteristic Polynomial का जो ऑर्डर होता है वो मैट्रिक्स के ऑर्डर के बाद, तो इसकी जो पावर आएगी वो थ्री आनी चाहिए, राइट, क्यूबिक polynomial होनी चाहिए, राइट। तो इस तरह से स्टूडेंट इसको जीरो पुट करेंगे तो हम जानते हैं इसकी आइगन वैल्यू क्या आएगी स्टूडेंट, जब इसको हम इसको यहाँ पे बाद में रख देते हैं, है ना।
इसकी इसकी आइगन वैल्यूज क्या आएगी, तो हम जानते हैं इसको अगर जीरो पुट करेंगे यार x square minus one into x minus one, इसको जीरो पुट करेंगे तो हमारे पास एक्स की वैल्यू क्या आएगी सुन आप देखोगे या तो वन एंड ये आएगा हमारे पास one and minus one, right. तो ये हमारे पास क्या आएगी इसकी आइगन वैल्यूज आ जाएगी, राइट। तो इस तरह से हम इसकी आइगन वैल्यूज को ईजिली निकाल सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। इसमें मान लीजिए हमारे पास ये क्वेश्चन दे रखा है और आपसे ये पूछा जाए कि यार इसकी हमारे पास Characteristic Polynomial क्या आएगी, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ यहाँ पे कि ये अगर हमारे पास मैट्रिक्स दे रखी है तो यार ये हमारे पास ये क्या आएगा सुन, ये आएगा वन फोर, और ये कौन सा आएगा सुन, ये आएगा हमारे पास टू थ्री, ये हमारे पास आएगा सुन थ्री टू, है ना, और ये आएगा हमारे पास फोर वन, राइट। ये आएगा, ये हमारे पास सिग्मा आएगा। तो अब चेक करेंगे इसको तो ये आएगा, इसको लिखेंगे वन फोर और ये लिखेंगे इसका टू थ्री, राइट। तो यार हमारे पास सबसे पहले तो मैं आपको इसका डिटर्मिनेंट की बात करता हूँ। तो यार इसका जो डिटर्मिनेंट आएगा वो आएगा minus one power two transposition है तो टू आ जाएगा, तो ये वन इसका डिटर्मिनेंट आ जाएगा। अगर बात करते हैं इसकी Characteristic Polynomial के बारे में, तो यार इसकी जो Characteristic Polynomial आएगी वो क्या आएगी, तो ये आएगा एक्स, स्टूडेंट इसका ऑर्डर टू है, है ना, और इसका ऑर्डर भी टू है, तो यार ये भी हमारे पास एक्स स्क्वायर माइनस वन आएगा, है ना। और स्टूडेंट इसको जीरो पुट करेंगे यहाँ पे, है ना, तो इसको जैसे हम जीरो पुट करेंगे मतलब x square minus one into x square minus one is equal to zero, तो जैसे जीरो पुट करेंगे तो एक्स की वैल्यू हमारे पास one minus one one and minus one, तो यार ये हमारे पास क्या आएगी, इसकी आइगन वैल्यूज आ जाएगी। तो यार बहुत ईजिली इस टाइप के क्वेश्चंस को हम यहाँ पे कर सकते हैं। अब बात करते हैं, कभी कभी एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है कि value of n for a power n is equal to identity. कभी आपसे पूछ लिया जाता है कि परमुटेशन मैट्रिक्स में एन की किस वैल्यू के लिए वो आइडेंटिटी के बराबर होगा, राइट। जैसे a cube is equal to identity आ जाए या a power four is equal to identity आ जाए, तो यार ये भी बहुत ईजी कंसेप्ट है, आप आराम से यहाँ पे निकाल सकते हैं। इसमें यहाँ पे कुछ नहीं करना, जो भी हमारे पास मैट्रिक्स दे रखी है उसका हमें ऑर्डर निकालना, राइट। देखो ऑर्डर निकालना है, ऑर्डर को पावर कर दो, आपका आंसर आएगा, राइट। फॉर एग्जांपल जैसे हमारे पास ये मैट्रिक्स दे रखी है, राइट, तो यार इसका परमुटेशन लिखेंगे तो यार इसका परमुटेशन क्या आएगा, आप देख रहे हो यार ये हमारे पास वन वन आएगा, राइट, वन वन नंबर पे एलिमेंट है। फिर ये हमारे पास टू थ्री आएगा, राइट, फिर ये हमारे पास आएगा थ्री टू, राइट। इसको चेक करेंगे तो हम जानते हैं यार ये हमारे पास टू थ्री हो जाएगा। अगर आपको देखो यहाँ पे मैं बताना चाहता हूँ इसका डिटर्मिनेंट क्या आएगा ये समझ लीजिए, तो डिटर्मिनेंट हमारे पास आएगा माइनस वन पावर वन, तो माइनस वन आ जाएगा। इसमें बात करते हैं इसकी Characteristic Polynomial, तो यार इसकी Characteristic Polynomial क्या आ जाएगी हमारे पास, ये सेल्फ इमेज हमारे पास वन आ रहा है, राइट। तो यार ये आएगा हमारे पास x square minus one into x minus one, ये इसकी Characteristic Polynomial आ जाएगी। अब बात करेंगे कि ए की किस पावर के लिए ये हमारे पास क्या हो जाएगा, जीरो होगा। तो इसमें इसका हम एल इस, इस सिग्मा का हम ऑर्डर निकालेंगे, राइट, ऑर्डर ऑफ सिग्मा आ जाता है यहाँ पे, right, is equal to identity. तो यार इसका जो सिग्मा का ऑर्डर आता है वो क्या आता है, इसमें ये लेंथ और ये लेंथ का एलसीएम लेंगे, राइट। तो यार एलसीएम ऑफ टू कोमा वन है ना, इसकी लेंथ, इसका लेंथ टू है, इसका लेंथ वन है, राइट, तो इसका एलसीएम टू ही आएगा। तो हम जानते हैं यहाँ पे क्या आएगा, इसमें a square is equal to क्या आ जाएगा हमारे पास, आइडेंटिटी आ जाएगा, राइट। तो यार ये हमारे पास क्या आएगा, इसका पावर आ जाएगा। तो ये जब भी हमारे पास ऐसा कोई मैट्रिक्स पूछ ले और आपसे पूछे कि ए की किस पावर के लिए आइडेंटिटी होगा, तो यार आप आराम से इस तरह से कर सकते हैं। मान लीजिए जैसे हम एग्जाम्पल नंबर टू बताता हूँ, राइट, कि यार एग्जाम्पल नंबर टू में आपसे पूछा रहा कि ए हमारे पास ये दे रखा है और आपसे पूछा जाए कि यार A power n is equal to identity, आपसे पूछे कि एन की किस वैल्यू के लिए होगा, राइट, ये मैट्रिक्स दे रखी है, ऐसे और बड़ी मैट्रिक्स आ जाती है, तो यार आप आराम से कर सकते हो अगर ये परमुटेशन मैट्रिक्स है, राइट। सबसे पहले क्या करोगे, इसका सिग्मा में कन्वर्ट करोगे, राइट, परमुटेशन बनाओगे। आप देख रहे हो यार ये कौन सा नंबर का एलिमेंट है, वन थ्री नंबर का एलिमेंट है, राइट। हम जानते हैं यार ये कौन सा नंबर का एलिमेंट है स्टूडेंट, ये टू फोर नंबर का एलिमेंट है, राइट। हम जानते हैं यार ये कौन सा एलिमेंट है स्टूडेंट, ये थ्री वन नंबर का एलिमेंट है, राइट। और यार हम जानते हैं ये कौन सा एलिमेंट है स्टूडेंट, फोर टू का है ना। तो हम क्या करेंगे स्टूडेंट, इसका निकाल लेंगे, तो ये आएगा हमारे पास वन थ्री और ये आएगा हमारे पास टू फोर, क्लियर है। हम सबसे पहले इसके डिटर्मिनेंट की बात करते हैं, है ना। डिटर्मिनेंट कितना होता है इसमें minus one power number of transposition, दो ट्रांसपोजिशन आ रहा है तो ये आ जाएगा। इसमें बात करते हैं Characteristic Polynomial के बारे में, तो यार ये आएगा हमारे पास x square minus one and x square minus one. अब बात करेंगे इसमें कि ए की किस पावर के लिए हमारे पास ये आइडेंटिटी हो जाएगा, तो इसमें इसका ये और ये है ना, ये हमारे पास इसमें दोनों का एलसीएम निकालो, राइट। तो LCM of two comma two, right, तो इसका हम जानते हैं टू ही आएगा, राइट। तो यार हमारे पास ये A square is equal to क्या आ जाएगा, आइडेंटिटी हो जाएगा, राइट। तो यार ये हमारे पास क्या आएगा, इसका आंसर हो जाएगा, क्लियर है। तो बहुत ईजिली इस टाइप के क्वेश्चंस को आप यहाँ पे कर सकते हैं। इसमें एक और एग्जांपल देता हूं मैं आपके सामने, जैसे हमारे पास ये दे रखा है और आपसे ये पूछा जाए कि ए की किस पावर के लिए हमारे पास ये आइडेंटिटी के बराबर होगा, राइट। तो अगेन वही हम परमुटेशन निकालेंगे, राइट। तो यार हम जानते हैं परमुटेशन क्या आएगा, ये हमारे पास वन थ्री नंबर का एलिमेंट है, इसमें ये हमारे पास है टू वन नंबर का एलिमेंट है, और यार ये हमारे पास क्या है इसमें थ्री टू नंबर का एलिमेंट, राइट। तो आप चेक करोगे यार, तो इसको क्या लिखोगे, इसमें ये आएगा हमारे पास वन थ्री पे जा रहा है एंड थ्री टू पे जा रहा है, तो ये आएगा हमारे पास, राइट। इसमें आपको ये पूछा रहा है कि आ, क्या आएगा, तो इसमें मैं आपको बताना चाहता हूँ इसका ऑर्डर निकालोगे तो ऑर्डर हमारे पास क्या आएगा, इसमें तीन आएगा, राइट, यही इसका ऑर्डर आएगा, क्लियर है। तो ऑर्डर इसका ये आएगा, तो हम जानते हैं कि A cube is equal to identity, जो भी ऑर्डर होगा यहाँ पे आएगा तो ये आएगा। अगर आपसे ये पूछ लिया जाए इसका डिटर्मिनेंट क्या होगा, राइट, तो यार डिटर्मिनेंट के लिए हम क्या करते हैं, इसको ट्रांसपोजिशन में कन्वर्ट करेंगे, राइट। तो यार इसको ट्रांसपोजिशन निकालेंगे, राइट। तो इसका ट्रांसपोजिशन क्या आएगा यार, ये वन टू एंड वन थ्री आएगा, राइट, वन टू और वन थ्री आएगा, राइट, वन टू और वन थ्री वन थ्री आएगा तो ये आएगा माइनस वन पावर टू, तो यार ये हमारे पास क्या आएगा, वन आएगा। अगर इसकी बात करेंगे यार इसकी Characteristic Polynomial क्या आएगी, राइट, तो Characteristic Polynomial क्या करेंगे हम, ये आएगा हमारे पास थ्री आ रहा है ना, तो ये एक्स क्यूब माइनस वन इसकी क्या आ जाएगी, Characteristic Polynomial आएगी। अगर आप इसकी आइगन वैल्यू तो आराम से इसको जीरो पुट करके निकाल सकते हैं। तो यार इस तरह से इस टाइप के क्वेश्चंस को बहुत इजीली हम कर सकते हैं। सो सुनिए यार, ये वाला क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं कमेंट बॉक्स में कि आपको इस मैट्रिक्स का मुझे डिटर्मिनेंट बताना है कि यार इसका डिटर्मिनेंट क्या आएगा और आपको इसको सॉल्व करने में कितने सेकंड्स लगे, मैंने जो ट्रिक बताई उससे वो बताना है। So thank you so much for watching me. So last में मेरे जो वीडियोस है वो आप यहाँ पे जाके देख सकते हैं, काफी अच्छी शॉर्ट ट्रिक्स मैं अपलोड कर रहा हूँ। इसमें परमुटेशन का पार्ट वन प्लीज आप जाके देख लीजिए ताकि आपको ये समझने में दिक्कत नहीं आए। यहाँ पे मैं बहुत सारी शॉर्ट ट्रिक्स मेरे नए वाले चैनल पे अपलोड कर रहा हूँ, तो वो सब यहाँ पे जाके देख सकते हैं। इसमें यहाँ जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और यहाँ पे जाके आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। और प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताइए कि इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में आपको कितने सेकंड्स लगे। धन्यवाद आप सभी का बहुत बहुत, थैंक यू.